आज हम आपको आप्रेशन अम्प्रिफायर और एलेक्ट्रोनिक सर्कुट में जो प्रिकाशन लिये जाते हैं, उसके बारे में बताएंगे, हम आपको बीश प्रिकाशन बताएंगे, इस शीट पे आपको बारा नजर आ रहे हैं, एक और शीट है, उसमें आठ हो रहे हैं, पहला है कि जब आप हम यूज करते हैं, तो उसकी प्लस और माइनस सप्लाई में, आप हमेशा एक पाइन जीरो बन माइक्रो फराडे का कैस्टर लगाएंगे, यह हाइफ सेकंशी टाइप का होना चाहिए, मेटलाइज पालिस्टर हो सकता है, इससे जो सप्लाई में हाइफ रदुजी कंपोनेंट हैं, उसका इफेक्ट इसमें नहीं आएगा, फिर इस पालिस्टर कैस्टर के लावा, एक हम एलेक्रो लाइटिक कैस्टर भी लगाते हैं, टैन माइक्रो फराडे का, जो इसकी करण को सप्लाई कर सकता है, बीच इच में स्पाइक्स आते हैं, तो वो करण यह सप्लाई करता है, अगर आपकी पावर सप्लाई अनरेगुलेटेड है, जैसे घरो में होती है, कॉलेज में लेज में तो आपको रेगुलेटेड सप्लाई मिلती है, तब यह काफी है, लेकिन घर में रेगुलेटेड सप्लाई नहीं होती, तब आप One Thousand माइक्रो फराडे का कैस्टर लगा प्लस में भी माइनस में भी प्लस में देखे यह प्लस है यह ग्राउंड है और नेगेटी में यह प्लस है यह ग्राउंड है प्लस वाला ग्राउंड को कनेट करना है और माइनस वाला माइनस अप्लाई को करना है यह जो कैस्टर हमने बता है यह हर आईसी में लगेगा अगर अगर आप पांच शे यूज़ कर रहे हैं, तो पांच शे लगेंगे, उसको आज हम आप हम यूज़ करते हैं, तो या तो निगेटी इंपुट यूज़ करते हैं, या ये पाजिटी यूज़ करते हैं, यहाँ पाजिटी दिखाया है, या हमने निगेटी दिखाया है, ये त तो जब भी मैंने यूज़ किया है, हमको इसमें प्राब्लम आई है, आप हमेशा input को, निगेटिव में दें, और अगर आपको फिर इनवर्ट करना है, तो एक और IC यूज़ कर सकते हैं, पाजिटिव में जहां तक हो सके, input देने को अवाइड करें, इससे अनिस्टेबिलिटिव क्रेट हो जाती है, फिर जो पावर सप्लाई है, ये कार्ड के लिए, कार्ड में बहुत सारे IC होते हैं, गेट होते हैं, इसमें पावर सप्लाई input आता है, उसमें तीन कमपोंटनें लगाएं, प्लस में भी, माइनस में भी, ये कैस्टर अलग है, ये कैस्टर अलग है, ये कामन है, और ये सबका अलग है, ये लक्त्रोलाटिक कैस्टर है, 10 माइक्रो फेराडे का, ये मेटलाइज पालिस्टर कैस्टर है, 0.01 माइक्रो का, और दो डायोड है, 4007, इस से क्या फैदा होता है आपने देखा होगा कि लैब में अधिकतर हमें भी जब करता था तो बहुत से प्लस लग जाती है यह प्लस लग जाती है यह डाइओड अगर उल्टी सप्लाई होगी तो शाड कर देगा और आपका सरकिट पूरा बच जाएगा आपके IC fail होने से बढ़ जाएंगे जो हमारे industrial PC बनाते हैं बोर्ड बनाते हैं उसमें ये हम compulsory लगाते ही लगाते हैं जिससे कोई गलत connection दे दे तो भी हमारा बोर्ड ना खराब हो उसकी बार दिहार राते हैं बहुत सारे register हम यूज करते हैं operation amplifier में तो वो जो register हैं वो बहुत ज़्यादा value और बहुत कम value का use नहीं करना चाहिए आप 47K से उपर का कोई भी register use ना करें और 1K से नीचे का भी ना करें खाली हिस्टिस के लिए जो register use होता है वो high value का होता है उसको छोड़के बाकी इसी range में करें high value के register से नाइज भी ज़्यादा आता है वो reliable भी नहीं होते जो register होता है वो एक common item लेते हैं उसको cut करते हैं तो register की value बढ़ाने के लिए उसकी thickness कम करते हैं तो जितनी register की value बढ़ती जाती है register की thickness cutting के वज़े से कम होती जाती है तो वो जल्दी तूट सकता है और nice भी आती है इसमें तो register की value हमेशा इस रेज में रिज़े जितना हो सके तो लेकिन possible नहीं है तो आप यूज करिए उसके बाद आप हमके output में direct capture ना लगाएं आपको एक register लगाना पड़ेगा आप हम capture drive करने के लिए नहीं होता यह avoid करें फिर इदार आते हैं यह feedback जो resistance लगा है हम negative इसको feedback बोलते हैं आप कुछ लोग इधर भी feedback बोलते हैं मेरी भाषा में यह है resistance यहाँ पे एक 0.001 micro यह आप 1 nano का capture लगाएं यह negative feedback होता है निगेटी feedback हमेशा help करता है भली वो IC हो भली वो control system हो आपने हमारा control system का tutorial देखा होगा तो उसमें निगेटी feedback से control काम करता है ऐसी यहाँ पर भी यह फिर यहाँ हमने देखो दो डायोड लगा रखे हैं इन्वर्टे डायोड पैरलल में एक का cathode उपर है एक का cathode नीचे है यह register के बाद लगे हैं डायेक्ट इन्पुट में यह signal डायोड है इसको जरूर लगाएं इससे IC fail नहीं होगा IC product होगा हमने एक IC के tutorial में भी यह बताया है पहले यह डायोड 1N4148 में यूज करता था हमारे circuit में यह यूज हुए है आप चाहें तो कोई दूसरा यूज कर सकते है मगर यह signal और false डायोड हो यह वाला नहीं यह power circuit में यूज होता है यह normal rectifier डायोड है यह signal डायोड है अब यह जो IC है इसके terminal नहीं minus और प्लस इनको touch मत करें do not touch इसमें CRO और multimeter भी ना लगाएं क्योंकि उसमें लंबे लंबे वायर होते हैं वह नौएंस आता है लेकिन मजबूरी है आपको इस पायन का voltage मेजर ही करना है तो आप मेजर करिए लेकिन आपने सरी बिलकूर नहीं लगाएं precaution का मतलब होता है कि जो जो हम कर सकते हैं वो करें इसको ना हाँ से चूना है ना CRO लगाना है ना multimeter लगाना है ना कोई यहां से wire लगाने है यह registration सीधा plus में यह registration सीधा minus में जाना है जैसे breadboard होता है यह हम IC लगा देते हैं और यहां से wire लेगे और फिर register लगाया ऐसा नहीं है आप terminal पर सीधा register लगाएं अब PC में जो आप component नहीं होते हैं यहां हमने diode दिखाया है register भी हो सकता है जैसे यह वाला diode है उसकी rating है 1 amp मंगर आपका इतलाग पढ़ें तो उसकी बहुत सी condition है जैसे diode में या register में current flow होती है तो यह गरम होता है गरम होने के लिए इसको cooling चाहिए तो वो लोग cooling के लिए इस पर depend करते हैं यह जो lead है ना यह lead से heat flow शार्ट length होना चाहिए जो length है शार्ट होने चाहिए शार्ट होने से जो heat है lead के तुरू flow होती है और PCB में track होती है PCB track को लोगी तो PCB जो track होती है वो cooling का काम करती है वो heat strength का काम करती है तो यह lead जितना छोटा होगा उतनी heat जल्दी transfer होगी आप data sheet देखें तो उसमें यह specify है कि इस lead की length maximum क्या है अगर उससे जादा आप lead ले लखेंगे तो diode या register खराब हो जाएगा तो यह आप ख्यार लखें फिर जब आप component लेते हैं तो component desk में पढ़े रहते हैं तो उनकी lead पर तमाम dust आ जाती है वो dust लगे हैं component को या तो आप solder करें या breadboard में लगाएं दोनों में प्राबलम आती है तो आप एक knife लें यह pencil बनाने का knife है और ऐसे करके उसकी lead को साफ करें साफ करने के बाद यूज करें अगर नया है register तो भी साफ करें साफ करने से यहाँ पे contact अच्छा होगा आपका यह register देख रहे हैं आप यह heat होता है तो यह गरम होता है यह गरम उनने से यह बले फेलना हो लेकिन इसके पास के जो component होते हैं वो फेल हो सकते हैं इसलिए उनको दूर रखें कभी कभी क्या होता है कि वो component फेल हो जाते हैं हमारा ध्यान इस पे नहीं जाता जबकि इसकी वज़े से वो फेल होते हैं तो आप gap रखें जिसे दूसरा फेल दा हो इसकी heating की वज़े से पिर यहाँ पे एक आप potential emitter देख रहे हैं potential emitter में surface area काफी होता है उसमें capacitance होता है जिसकी वज़े से वो nice pick up करता है तो आप physically small लें potential emitter, small का मतलब value नहीं value तो वो होगी जो आपने design करी होगी size में जो जितना छोटा होगा उतना अच्छा होगा noise उतनी काम आएगी अब यह breadboard देख रहे हैं आप breadboard में hole होते हैं ऐसे यह देखिए यह short होते हैं यह copper strip हो गी है इसके अंदर और इधर भी होती है तो जब दो काफ़टर इस्ट्रीप होंगी तो उनके बीच में कैपिस्टेंस होगा small value होती है मत कैपिस्टेंस होता है यह आपको पता होना चाहिए अगर आपके design allow करती है और यह सब पिनों के बीच में होगा अगर allow करती है तो ठीक है अगर allow नहीं है if she is not allowed then use PCB don't use the breadboard यह आपके information के लिए कि आपको यह पता होना चाहिए problem यह होगी और आप सोतरेंगे problem कहीं हो रहे है आप नहीं दोड़ पाएंगे अब जब हम power supply on करते हैं तो थोड़ा waiting period होना चाहिए करीब 60 second क्या होता है जब हम on करते हैं तो component heat up होते हैं अंदर IC में भी बाहर भी तो उनको stabilize होने में समय लगता है आप उनको stabilize होने दें एक मिनिट रुके हैं फिर सट के चेक करें आपकी कई समस्याइं खतम हो जाएंगी उसको बाद मार दिन फार like of knowledge क्या होता है हमारे कुछ knowledge होती है हम सोचते हमें आता है लेकिन भगवान तो कोई नहीं है न सबको knowledge gap होती हमें भी होगी आपको भी है तो थोड़ा margin रखें कि शायद हम को नहीं आता हो शायद हम से गलती हुई हो अगर आपने 5 watt calculate किया है तो 6 watt मालें अगर 0.1 ampere design value आती है तो component ऐसा लें जो 0.12 ampere तक ले सके इसको बोलते है margin for lack of knowledge ये इधर भी है दोबार आप बताएंगे हम ठीक अर्थ जो अर्थ वायर है वो हमेशा साफी ठीक होना चाहिए अगर आप ठीक यूज नहीं कर सकते हैं तो पतले पतले दो या तीन वायर यूज कर सकते हैं जैसे देखिए पतले हमने दो वायर दिखाएं दो नो ग्राउंड करिए नहीं तो ठीक वायर यूज करिए पीसीबी में जब यूज करें अगर आप पीसीबी लियाउट डिजाइन कर रहे हैं तो आर्थ की ट्रैक मोटी होती है देखिए कोई भी पीसीबी लिज यह है लक्रोणी सर्किट में तो जहां जहां खाली अरिया होता है वहाँ वहाँ एक कापर स्ट्रिफ होती है वह अर्थ होती है जिससे नौइस काम आती है तो यह बहुत जरूरी है नौइस कम करने के लिए और प्राफर फंशनिंग के लि वो क्यों वो मैं बता रहा हूं एक तो नालेज गैफ होता है हम किसी की नालेज हंडेज परसेट नहीं है हमें पता भी नहीं होता कि हमें आता है कि नहीं आता कुछ चीज़ें तो हम मानते हैं कि हो सकता है में कई मिस कर दिया हो कुछ हमें नहीं आता हो तो उसके लिए में म मतलब हम समझ पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं तो जो information gap की वज़े से में margin देना पड़ता है यह हम अपने अन्भव की बात बता रहे हैं फिर component tolerance होती है आपने कोई register लिया उसमें tolerance हों की 5% आपने value calculate की 0.1 ampere लेकिन register की value अगर 5% कब है तो current बढ़ जाएगी तो component tolerance की वज़े से भी margin देना पड़ता है design margin बोलते हैं इसको फिर better life आप जितना margin ज़्यादा देंगे life उतनी ज़्यादा होगी exam विएल के लिए मैं बताता हूँ एक diode है 4000 से भी नभी मैंने youth किया था दिखाय था आपको वो 1 ampere का है आप जितना कम current इसमें flow कराएंगे उतना वो ज़्यादा चलेगा उसकी life ज़्यादा होगी उतना fail होने के chances कम होगा और margin के लिए सबसे ज़्यादा component है LED जिसमें light होती है LED की life काफी होती है लेकिन LED की life current पे बहुत ज़्यादा depend करती है अगर आप LED की life बढ़ाना चाहते हैं तो current कब करती है current आदी होती है तो life double नहीं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो इसको बोलते हैं better life के लिए margin रखना electronic circuit में industrial circuit में जब हम कहीं diode यूज करते हैं LED यूज करते हैं और possible वो indication के लिए नहीं है तो हम यह कोशिश करते हैं कि उसमें current कम से कम flow हो उसको हम charge duration के लिए यूज करते हैं और अधिक तर वो आफ रहता है circuit ऐसा होता है better reliability आप जितना margin देंगे उतना reliability better आएगी उतना वो fail नहीं होगा एकर 10 ampere का कोई चीज है और आप उन्हें 5 ampere flow कराएं तो fail नहीं होगा 12 कराएंगे तो fail हो जाएगा तो थोड़ा बड़ा बनाएं ज्यादा margin से बनाएं जिससे reliability उसकी अच्छी हो bad quality of components आप जो component लाते हैं उनके quality अच्छे नहीं होती उसमें लिखा होता है 1 ampere लेकिन वो 1 ampere का नहीं होता उसका source आपको पता नहीं होता किसने बनाया कहां से आया हो सकता है 1 की दिखाब 0.8 पर ही वो fail हो जाए तो उसके लिए भी margin देते हैं हम अजूम करते हैं कि quality perfect नहीं है हम अपनी तरफ से देते हैं क्योंकि quality खराब है तो हम सब हरोंगे ना हम चाहते हैं कि हमारा circuit फेल ना हो तो उसके कोशिस के लिए हम इसके लिए भी कुछ margin देते हैं उसके बाद environment आप live में काम करते हैं में एस ही हो सकता है या आप एक ऐसे city में काम कर रहे हैं जहां ठंड ज़्यादा पड़ती है गर्मी कम पड़ती है अपने circuit design कर लिया काम कर रहा है लेकिन वो ही अगर किसी गरम जिगे ले जाएं जहां 45 degree, 48 degree temperature हो तो वो circuit काम नहीं करेगा तो उसको बोलते environmental problems तो उसके लिए भी margin दें जहां टेस्ट कर रहे हैं कई और जिगे जाएंगे तो वहां रूम या environment का temperature ज़्यादा हो सकता है तो उसके लिए भी हमें margin देना पड़ता है फिर power supply variation होती है power supply कभी भी stable इतना नहीं होती है regulated होती है तो अभी कभी उसमें variation आते हैं आप main use करें 220 volt उसमें variation होता है तो इसके लिए भी हमें margin देना पड़ता है जैसे मान लिजे को कोई IC वो कहता है कि 10 volt तक काम करेगा 10 के उपर आप मत दीजिए तो उस IC को कभी 10 पे use मत करिए 9 volt पे या 8 volt पे करिए 10-15% margin दीजिए आप फिर dust इनमारे हमने बहुत सारी dust रहती है dust आती रहती है तो यह ध्यान रखिए कि dust भी आ सकती है उसके ओपर गिर सकती है हमें क्या करना है फिर design mistake होती है हम design तो कर देते हैं बहुत से parameter हम consider नहीं करते हैं जैसे यहां आमने बताया capture है या और भी design parameter होते हैं जो हमारे knowledge से बहार होते हैं या फिर हो minor होते हैं हम सोचे हैं कि इस फ्रोगिमेट calculation कर लेते हैं इसकी value की ज़रूरत नहीं है जैसे उदारनेट के लिए हर lead में हर component में capacitance और inductor होता है inductor और capture के लाबा और भी चीज़े होती हैं मंगर inductor and capture जरूर होता है lead की वज़े से हम हमेशा उसको ignore करते हैं ऐसा नहीं है तो problem कर सकता है तो उसको बोलते हैं design mistakes क्योंकि वो हमारे mistake है हमने उसको consider नहीं किया उसके लिए भी मार दिन दे हैं मेरा experience है इन सब की वज़े से आप 50% मार दिन दे हैं voltage में, current में और power में अगर आपको 200 volt का चाहिए तो आप 300 volt के लिए design करें अगर minimum voltage 40 volt है तो आप 20 volt के लिए design करें variation के लिए range बढ़ाने के लिए current में भी अगर 10 ampere के लिए design करना है तो 15 ampere का बनाएं power भी, अगर 100 watt का बनाना है तो आप 150 watt का बनाएं अगर आप 50% यह rough value है, जो कि मैं लेता हूँ आप अपना अन्वोकेंज, अंसार डिज़ाइन कर सकते हैं अगर आपको अन्वोह है तो बहुत बढ़िया लेकिन नहीं हैं बाकि जब आपको 1 होगा तो आप अपने हिसाब से margin करिए आप better design कर सकते हैं आज के लिए इतना ही, अगर हम आपको explain करने में सफल हुए हो और आपको हमारा वीडियो यह useful लगे तो आप like करें और subscribe करें subscribe